हरिओम, मैं कुमारी नमिता। आज मैं पाठ फूल का मूल्य पढ़ाने वाली हूँ, जिसके लेखक हैं रविन्द्रनाथ ठाकुर और यह पाठ कक्षा अष्टम का है। तो हम लोग सबसे पहले प्रस्तावना देखते हैं। प्रस्तावना है, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अनेक कहानियाँ और कविताएँ लिखी हैं। यह बंगला भाषा की कहानी है, इसे हिंदी में अनुवाद किया गया है। इस पाठ में फूल के मूल्य पर विचार किया गया है और अंत में बुद्ध के चरणों में फूल को समर्पित किया गया है। तो हम लोग इसे चित्र के माध्यम से आज समझेंगे। शीतकाल के दिन थे। शीतकाल की प्रचंडता के कारण पौधे पुष्पविहीन थे। वन उपवन में उदासी छाई हुई थी। फूलों के अभाव में पौधे श्रीहीन दिखाई दे रहे थे। ऐसे उदास वातावरण में एक सरोवर के मध्य कमल का फूल खिला हुआ देखकर उसका माली प्रसन्न हो उठा। उस माली का नाम सुदास था। ऐसा सुंदर फूल तो कभी उसके सरोवर में खिला ही नहीं था। सु, सुदास उस फूल की सुंदरता पर मुग्ध हो उठा। उसने सोचा कि मैं यदि यह पुष्प राजा के पास लेकर जाऊंगा तो वह प्रसन्न हो उठेंगे। राजा साहब राजा साहब पुष्पों की सुंदरता के दीवाने थे। इस इस शीतकाल में जब पुष्पों का अभाव है, तब इतना सुंदर पुष्प देकर उसे इसका मनचाहा मूल्य मिलने की उम्मीद थी। उसी समय एक शीतलहर आई। सुदास को लगा कि यह पवन भी कमल के खिलने पर अपनी प्रसन्नता प्रकट कर रही है। माली को यह सब शुभ लक्षण लगे। वह सहस्त्र दल कमल के फूल को देखकर मन ही मन फूला नहीं समा रहा था। वह उस फूल को लेकर राजमहल की ओर चल पड़ा। राजमहल की ओर चल पड़ा। वह मनचाहे पुरस्कार की कामना में डूबा हुआ था। राजमहल पहुंचकर उसने राजा को समाचार भिजवाया। वह विचार मग्न था कि अभी उसे राजा बुलाएँगे। राजा इस सुंदर पुष्प को देखकर अत्यंत प्रसन्न हो उठेंगे। अच्छे मूल्य की अभिलाषा में वह यत्नपूर्वक उस पुष्प को पकड़े हुए उसे प्रेम पूर्वक निहार रहा था। राजमहल के बाहर खड़ा वह राजा द्वार बुलाए जाने की प्रतीक्षा कर ही रहा था कि तभी राजपथ पर जाता हुआ एक सभ्य पुरुष कमल के फूल की सुंदरता पर मुग्ध होकर सुदास के पास आकर पूछने लगा, फूल बेचोगे?
मैं तो यह फूल राजा जी के चरणों में अर्पित करना चाहता हूँ। सुदास ये उत्तर देकर चुप हो गया। तुम यह फूल राजा जी को देना चाहते हो? किंतु मैं तो यह फूल राजाओं के भी राजा जी के चरणों में अर्पित करना चाहता हूँ। भगवान तथागत यहाँ पधारे हैं। बोलो, तुम इसका क्या दाम लेना चाहते हो? मैं चाहता हूँ मुझे इसके बदले, सुदास कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मुझे इसके बदले एक मासा स्वर्ण मिल जाए। उस पुरुष ने तत्काल यह मूल्य स्वीकार कर लिया। तभी सहनाई बज उठी, मंगलवाद्य बज उठे। सुंदर थाल सजाए हुए सुंदर युवतियाँ का झुंड उधर ही चला आ रहा था। सुंदर लड़कियों का एक झुंड जो है उधर ही चला आ रहा था। राजा प्रसन्नजीत पैदल ही भगवान बुद्ध के दर्शनों के लिए जा रहे थे। नगर के बाहरी भाग में वे विराजमान थे। सुदास के पास कमल का फूल देखकर वे प्रसन्न हो उठे। इस प्रचंड शीत में फूल कहीं ढूँढने से भी नहीं मिल रहे थे। ऐसे में इतने सुंदर पुष्प को देखकर उनका मोहित होना स्वाभाविक ही था। उनकी पूजा की थाली में पुष्प की ही कमी थी। राजा जी ने सुदास से पूछा, इस फूल का क्या मूल्य लोगे? सुदास बोला, महाराज, फूल तो ये सज्जन ले चुके हैं। कितने में? एक मासा स्वर्ण में। मैं तुम्हें इस पुष्प के बदले दस मासा स्वर्ण दूँगा। राजा जी की वंदना करके उन सज्जन ने कहा, सुदास, मेरी तरफ़ से बीस मासे स्वर्ण ले लो। राजा जी से निवेदन करते हुए वो सज्जन बोला, महाराज, आप तथा मैं दोनों ही तथागत के चरणों में यह पुष्प अर्पित करना चाहते हैं। तथागत यानी गौतम बुद्ध के चरणों में। इसलिए आप और मैं इस समय राजा या प्रजा ना होकर दो भक्तों की तरह ही व्यवहार करें तो ज़्यादा उचित रहेगा। भगवान की दृष्टि में सभी भक्त एक समान होते हैं। मधुर वाणी में राजा प्रसन्नजीत ने कहा, भक्तजन, मैं आपकी बात सुनकर प्रसन्न हुआ। आप इस पुष्प के लिए बीस मासा दे रहे हैं तो मैं इसका मूल्य चालीस मासा स्वर्ण देने के लिए तैयार हूँ तो ये फूल मेरा है। भक्त के वाक्य पूरा करने से पहले ही सुदास बोल पड़ा, हे राजन एवं भक्तजन, आप दोनों ही मुझे क्षमा करें, मुझे ये पुष्प नहीं बेचना है। इतना कहकर वो यहाँ से चल पड़ा। वे दोनों आश्चर्यपूर्वक उसे देखते रह गए। सुदास पुष्प लेकर सुदास पुष्प लेकर गौतम बुद्ध के स्थान की ओर चल पड़ा। वो सोच रहा था कि जिस बुद्ध देव को देने के लिए यह दोनों इस पुष्प की इतनी कीमत देने को तैयार हैं, यदि मैं स्वयं ही उन्हें यह पुष्प अर्पित करूँ तो मुझे और अधिक धन की प्राप्ति होगी। वह महात्मा बुद्ध के स्थान की ओर चल पड़ा। उसने देखा कि एक बट वृक्ष के नीचे महात्मा बुद्ध ध्यान मग्न पद्मासन अवस्था में बैठे थे।
उनके मुख पर एक अद्भुत आभा थी, चेहरे पर अद्भुत तेज था, ओठों पर हास्य की स्मित रेखा थी, पूरा व्यक्तित्व एक अनूठा प्रभाव लिए हुए था। सुदास उन्हें देखकर अपने होशो हवास भूलकर आदरपूर्वक एक टक भाव से उन्हें निहारने लगा। आगे बढ़कर उसने आदरपूर्वक उनके चरणों में वो फूल अर्पित कर दिया। उन, उसका तन मन एक अलौकिक सुख का अनुभव कर रहा था। महात्मा बुद्ध ने उससे प्रश्न किया, हे वत्स, क्या चाहिए? आपकी क्या इच्छा है? सुदास मधुर स्वर में बोला, कुछ नहीं, बस आपका आशीर्वाद चाहिए, आपके पैरों के धूल चाहिए और मुझे कुछ नहीं चाहिए। इस तरह ये फूल का मूल्य कहानी पूरी होती है। इस कहानी का मूल उद्देश्य क्या है? इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि पुष्प की कीमत नहीं लगाई जा सकती है एवं सच्चे भक्ति के आगे कोई भी इनाम छोटा होता है। जहाँ भक्ति सच्ची होती है वहाँ कोई भी इनाम बड़ा नहीं होता है। आगे हम लोग इसके शब्दार्थ है वो देखेंगे। उसके बाद शीतकाल का अर्थ है सर्दी का मौसम, प्रचंड शीत यानी भयंकर सर्दी, पुष्प का अर्थ है फूल, कुंज का अर्थ है बाग बगीचे, वीथियों का अर्थ है गलियों, तरुगण यानी वृक्षों का समूह, शिशु विहीन का अर्थ है बालक के बिना, उदासीन का अर्थ है सुस्त, प्रफुल्लित, खिला हुआ, सरोवर का अर्थ है तालाब, प्रदान करना का अर्थ है देना, भेंट करना, मूल्य यानी कीमत, प्रमुदित का अर्थ है खुश, मंगल का अर्थ है शुभ, मोद, खुशी, पवन का अर्थ है हवा, प्रति प्रतीक्षित का अर्थ है इंतजार कर करना, नयनों आँखों, तुषार कण का अर्थ है ओस के कण, संक्षिप्त यानी छोटा, सुवर्ण यानी सोना, वाद्य बाजे, निहार कर यानी देखकर, रमणियों यानी युवतियाँ, हर्षित का अर्थ है खुश, विपन्न का अर्थ है चिंतित होना, विस्मय यानी आश्चर्य, द्रव्य का अर्थ है धन, स्तब्ध यानी हैरान, ललाट का अर्थ है माथा, निर्मे निर्निमेष का अर्थ है पलक झपके बिना यानी एकटक, वत्स का अर्थ है बेटा, चरण रज पैरों की धूल, कनिका का अर्थ है कर्ण, सहस्त्रदल का अर्थ है हजार हजार पंखुड़ियों वाला, मनोहर यानी सुंदर, मन को हरने वाला, अकाल यानी बिना समय। इसके बाद यहाँ प्रश्न दिए गए हैं, पाँच छः प्रश्न दिए गए हैं, जिसे हम लोग वीडियो को देखेंगे ठीक से और इसे करने की कोशिश करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे पर कमेंट करें, लाइक करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।